अब बहुत खुशी की बात है जो मैं बहुत बहुत किमती बात है जैसे कि आप लोगों को पता चल चुका है कि के विए स्प्यार टी म्यूजिकल रिदल्ट आ जा चुका है जिनका सेलेक्शन ने बहुत-बहुत बढ़ाई और जिनका नहीं वह त्यारी करें इसके लाबा मैं है क्या कोई भी कुछ नहीं कह सकता वेटिंग लिस्ट का इंतजार करें लेकिन भूल कर ठीक है मैंने जैसे बता है अब दूसरी बात जो मीन बात है कि आप लोगों को जो प्यार्टी रिवाइद लिस्ट का इंतजार था वही आ चुकी है अब जो एक के विएस आरो मुंब बता दी लेकिन मेरी पूरी उमीरे आप लोगों के साथ है और मेरी पूरा आशीरवाद आशीरवाद तो क्या आप लोग भी मुझसे कई बड़े होंगे या बराबर होंगे मेरा प्यार आप लोगों के साथ है तो सबसे बड़ी बात ही है कि आप लोगों को रिवाइद लि रिलीस कर रहा है तो आता जाएगा या तो सारे वर देखते रहा हो 25 25 आरो वह उनको देखते रहा हूं या फिर कहीं ना कहीं गूप में आ जाएगा मेरे टेलेग्राम चैनल में भी आ जाएगा और मेरे टेलेग्राम में वो किसको मिला मौका किसे मिला जो प्यारटी का रिजल्ट आ है तो मैं बताया तो मैंने क्या मैंने भी देख लिया था लेकिन मेरे कई पास हुए ती लेकिन दीष में नाम नहीं है जिस में और आपको भी पताEST का प्यारटी का नुसे वो उसमें उन बच्चों का भी नाम था जो NIS वाले बच्चे थे और KVS ने कईयों को तो NIS वाले बच्चों को रोजगार मेलों में बुलाया भी था लेकिन उन्हें जॉइनिंग देने से मरा कर दिया था सुप्रीम पोर्ट के आदेश अनुसार बात समझ आई अब यहां से तर्क संगत बात करते हैं मैं कुछ बात नहीं कह रहा तो अब अगर यह बच्चे जो तीन बच्चे किस-किस में KVS-RO मुंबई और दो KVS-RO सिल्चर में जिनका PRT में सेलेक्शन हुआ है यह उस फाइनल लिस्ट में नहीं थे लेकिन इंटर्वी वाले लिस्ट में थे यानि कि उन्हें मौका नहीं दिया जो फाइनल लिस्ट वाले बच्चे और जिनका भी सेलेक्शन हो रहा है उन्हें बहुत-बहुत बढ़ाई जिनका नहीं हुआ संगर्स करते रहें लेकिन यह लिस्ट में नाम मेरे को ऐसा लग रहा है केल्गुलेशन के लिस्ट के बाद कि KVS ने NIS वालों को मौका नहीं दिया उनके बदले जो नॉन-NIS वाल बाकी अब पूरी लिस्ट आज आएगी नजरे बनाए रखे आज की रात बहुत खुशियों वाली होने वाली है जिनका भी सेलेक्शन आएगा अच्छा एक और कुशन पूछा जा रहा है नंबर कितने होंगे मेरे को ऐसा लगता है नंबर 300 के आसपास होंगे 300 से थोड़ा